हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Rupali and welcome back to Roopali's kitchen. Friends, आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ कुकर में बन जाने वाली, फटाफट से आसानी से बन जाने वाली aloogravy की रेसिपी। और इसमें मैंने कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी आप लोगों के साथ में शेयर किए हैं, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, आप लोगों को डेफिनेटली ये रेसिपी पसंद आएगी। और अगर पसंद आती है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन पे हिट करना है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, क्योंकि ये रेसिपी मैं अपने घर के लिए बना रही हूँ, घर के लिए सब्जी बना रही हूँ। और ये रेसिपी ना आप ट्राई करेंगे ना, आपके घर में अगर मेहमान आ रहे हैं तो आप फटाफट से इसको कुकर में लगा के ना बिल्कुल मेहमानों को दिल खुश कर सकते हैं और सब आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। तो यहाँ पे मैंने आलूओं को छील लिया था और इसे बड़े-बड़े चंक्स में कट कर लिया है। तो यहाँ पे हमें आलूओं को छोटा-छोटा कट नहीं करना है, क्योंकि हम इन्हें कुकर में लगाएंगे, अगर छोटा कट किया ना तो हमारे जो आलू हैं वो थोड़े से गल सकते हैं। तो इसलिए हमने यहाँ पे आलूओं को मोटा-मोटा कट कर लिया था, उसे धो लिया है और पानी में भिगो के रख दिया है। तो यहाँ पे हम लेते हैं कटोरी में मसाले, धनिया पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी और जीरा पाउडर, इन सबको डाल के, पानी डाल के इसका एक पेस्ट बना लेंगे, क्योंकि इससे हमारे मसाले जो है ना फूल जाएंगे, भीग जाएंगे। और अगर हम इनको डायरेक्ट डालेंगे तो वो उनके जलने के चांसेस रहते हैं। तो इस तरीके से आप एक पेस्ट बना लेंगे ना, तो जब हम अपना मसाले को इसमें डालेंगे, ग्रेवी में डालेंगे, तो हमारे मसाले बिल्कुल जलेंगे नहीं और बहुत ही अच्छा अरोमा देंगे। लास्ट में इसमें नमक डालना भूल गई थी, बाद में मैंने इसमें नमक डाल के इसको भी मिक्स कर लिया है। और नमक थोड़ा सा ही डाला है, इसमें ज़्यादा नहीं डाला है, क्योंकि बाद में भी मैं आलूओं में नमक डालूंगी। तो अब मैंने लिया है कुकर और कुकर में डाल देंगे तेल, और तेल में डाल देंगे, तेल थोड़ा सा गर्म होगा तो तेज़ पत्ता डाल दिया है, जीरा डाल दिया है और ये कसूरी मेथी इसको क्रश करके डाल दी। कसूरी मेथी से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे मैंने प्याज को जो है वो बारीक बारीक कट करके रखा हुआ था, उस प्याज को हम इसमें डाल देंगे। यहाँ पे मैंने थोड़े से खड़े मसाले लाइक लौंग, काली मिर्ची, इलायची और फूल जो होता है ना वो डाल दिया है, और बड़ी इलायची आधी डाली है, और थोड़ी सी हरी मिर्ची जो है वो स्लिट करके डाल दी है, तो जिससे वो फूटेंगी नहीं। अगर साबुत डाल दें तो फूट जाती हैं। अब बाल डाल रही हूँ मैं इसमें लहसुन। लहसुन मैंने पहले नहीं डाला था, अदरक और लहसुन का पेस्ट है ये, तो क्रश कर लिया था, पेस्ट भी नहीं था, क्रश करके इसको डाल दिया। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कलर कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने लिए सीक्रेट इंग्रेडिएंट ये है मैगी का आ, वो क्या बोलते हैं वेजिटेबल स्टॉक, इसकी एक स्टिक मैं इसमें डाल दूँगी। गाइस अगर आप डालते हैं ना इस स्टिक को इसमें, तो सब्जी का टेस्ट ना एक अलग ही लेवल का हो जाता है। अगर आपके पास नहीं हो तो डोंट वरी, कोई फ़र्क नहीं पड़, मतलब इतना कम कंपलसरी नहीं है इसे डालना, पर आप डालेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगेगा लगेगा आपको। तो उसको मिक्स कर देंगे, बहुत जल्दी गल जाती है वो, टाइम नहीं लगता। अब लास्ट में मैं इसमें डाल रही हूँ टमाटर, और टमाटर डाल के भी हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे सबको। और ये बाद में जो हमने अपने मसाले तैयार करके रखे हुए थे पानी में भिगा के, वो पेस्ट भी हम इसमें डाल देंगे, मसालों का पेस्ट इसमें, और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से डालने से हमारे मसाले जो है ना वो जलेंगे नहीं। बाद में कटोरी में थोड़े से मसाले रह गए थे तो उसमें मैंने पानी डाल के इसमें डाल दिया है। तो अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और ये देखिए अब इसमें ना धीरे-धीरे मसाले अपना वो छोड़ देंगे, ऑयल छोड़ देंगे। तो अब लास्ट में मेरे पास में मैं दही रखा हुआ था तो वो मैंने इसमें दो चम्मच के करीब दही डाल दिया है। तो दही ना हो आपके पास में क्रीम हो, या क्रीम ना हो आपके पास में घर में जो मलाई निकलती है ना दूध की, अगर वो भी दो चम्मच डाल देंगे तो उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा इसमें। थोड़ा सा मैंने पानी डाल दिया है और बिल्कुल थोड़ा सा ही डाला है हम इसमें पानी। और हम कुकर लगा के इसमें केवल एक सीटी ले लेंगे। एक सीटी लेने के बाद में उसकी जो पूरा प्रेशर निकल जाएगा ना, तब हम इसे खोल लेंगे। अब यहाँ पे हमने कुकर को अपने खोल लिया। आप देख सकते हैं हमारी ग्रेवी कितनी बढ़िया बनी, मतलब मिक्सर में पीसने की भी ज़रूरत नहीं है, इतनी अच्छी हमारी ग्रेवी बनके तैयार हो गई है। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऑयल छूट चुका है, आप देख सकते हैं कितना ऑयल दिख रहा है, है ना। अब हमने जो आलू अपने कट करके रखे थे उनको भी हम इसमें डाल देंगे और अपने मसाले में जो है वो आलूओं को अच्छे से कोट कर देंगे। तो हमारे आलू जो है वो कोट हो गए हैं। और अब हमें क्या करना है, अब हमें कुकर की लगानी है लिड और इसमें लेनी है केवल एक सीटी। ओनली दो सीटी में हमारी बिल्कुल बढ़िया वाली ग्रेवी तैयार हो जाएगी। ये देख सकते हैं आप कितनी बढ़िया हमारी ग्रेवी तैयार हुई है बनके, ऑयल दिख रहा है, बिल्कुल लग ही नहीं रहा कि हमने कुकर में बनाई है सब्जी, है ना गाइस। तो यहाँ पे हमारी सब्जी बनके तैयार हो गई, इसे सर्व कर लेते हैं। आप देख सकते हैं इसमें ऑयल मसाले कितने सुंदर दिख रहे हैं, ऐसा लग ही नहीं रहा कि कुकर में बनी है। और बच्चा भी आ गया बीच में, बोला कि मम्मा मुझे दे दो। <laughs> बहुत ही टेस्टी ये सब्जी बनती है और फटाफट से बन जाती है। मेहमान आए तो आप इस तरीके से बना के इसे सर्व कर सकते हैं। लास्ट में मैंने इसमें थोड़ा सा क्रीम डाल दिया था और ये हमारी सब्जी बनके तैयार हो गई। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा and please me subscribe to my channel और बेल आइकन पर ज़रूर हिट कर दीजिएगा ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलती हूँ आपसे अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।